अस्सलाम वालेकुम friends and welcome back to my channel. मेरा नाम है कासिम और आप देख रहे हैं qasim tuts। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम सीखेंगे how to remove acne और pimples in photoshop. यानी कि अगर आपकी कोई पिक्चर है, उसके ऊपर दाग धब्बे हैं, आपकी स्किन जो है वो डैमेज है, तो उसको आप Photoshop के अंदर किस तरह से फिक्स कर सकते हैं। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक पिक्चर ली है, तो इसको मैं यहाँ पे सबसे पहले डुप्लीकेट करूँगा। डुप्लीकेट करने के लिए आपने कंट्रोल जे को प्रेस करना है, तो ये आपकी पिक्चर जो है ये डुप्लीकेट हो जाएगी। उसके बाद इस लेयर को मैं हाइड कर दूंगा। अब हमारे पास जो है वो तीन टूल्स हैं acne को और दाग धब्बों को रिमूव करने के लिए। यहाँ पर आप आएंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो स्पॉट हीलिंग है, हीलिंग ब्रश है और पैच टूल है। तो सबसे पहले हम यूज़ करेंगे स्पॉट हीलिंग ब्रश का। स्पॉट हीलिंग ब्रश को आपने सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर यहाँ पर आपने कंटेंट अवेयर को सिलेक्टेड रखना है। फिर उसके बाद आपने इसका मोड जो है उसको आपने यहाँ पे लाइटन पे रखना है। ठीक है जी। अब मैं इसको जूम करूँगा। जूम करने के बाद जहाँ जहाँ पर हमारी स्किन जो है उसके ऊपर दाग धब्बे हैं उनको हम सिलेक्ट करते जाएंगे और वो ऑटोमेटिकली रिमूव होता जाएगा। ठीक है जी। अब आप देखें कि मैं जिस जिस तरह दाग धब्बों को सिलेक्ट कर रहा हूँ, फ़ौरन जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से रिमूव हो रहे हैं। अब इसको जूम आउट करके देखते हैं तो आप देखें कि किस तरह जो है वो नीट एंड क्लीन तरीके से हमारे जो स्पॉट्स हैं वो रिमूव हो चुके हैं। अगर मैं आपको बिफोर दिखाऊं तो पहले पिक्चर ऐसी थी, अब आप इसके अंदर डिफरेंस देख सकते हैं। ठीक है जी। तो ये था पहला मेथड स्पॉट हीलिंग ब्रश। अब हम आते हैं सेकंड मेथड की तरफ। उसके लिए मैं दोबारा एक लेयर क्रिएट करूंगा, कंट्रोल जे, डुप्लीकेट लेयर, इन दोनों को मैं हाइड कर दूंगा। अब यहाँ पर हम आएंगे हीलिंग ब्रश टूल पे, इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जूम करेंगे और फिर आपने क्या करना है कि ऑल्ट की को प्रेस करके जो स्किन का कलर आप देना चाहते हैं उसको आपने सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। अब देन आपने यहाँ से कलरिंग स्टार्ट कर देनी है। ठीक है जी। तो ये जो स्पॉट्स हैं ये ऑटोमेटिकली रिमूव होते जाएंगे। मैं यहाँ पे रफली कर रहा हूँ, लेकिन आपने इस पे थोड़ा टाइम लगा के इसको परफेक्टली रिमूव करना है। जितना ज़्यादा टाइम देंगे उतने अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो आपको मिलेंगे।
अब जी ये हमारा सेकंड मेथड जो था उसके ज़रिए भी हमारे स्पॉट्स जो हैं वो रिमूव हो चुके हैं। अब हम आएंगे थर्ड मेथड की तरफ। उसके लिए मैं दोबारा कंट्रोल जे को प्रेस करूँगा और इन दोनों को मैं हाइड कर दूंगा। इसको जूम करेंगे। जूम करने के बाद यहाँ पे हम आएंगे पैच टूल पर, इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप जो है वो इसको कंटेंट अवेयर भी सिलेक्ट कर सकते हैं और मेक श्योर कि जब आप नॉर्मल पे हों तो आपका सोर्स जो है वो सिलेक्टेड हो। यहाँ से मैं इसको कंटेंट अवेयर पे करूँगा और फिर आपने उस एरिया को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपने मूव करना है एंड दैट्स इट। फिर कंट्रोल डी, आपका जो स्पॉट है वो रिमूव हो जाएगा। ठीक है जी। इसी तरह आपने इस मेथड को रिपीट करना है। फिर आपने कंट्रोल डी को प्रेस कर देना है। तो इसी तरह स्लोली स्लोली जो है आपने तमाम जो स्पॉट्स हैं उनको रिमूव करना है। तो ये थे तीन मेथड जिसके ज़रिए आप किसी भी स्किन के स्पॉट्स को, दाग धब्बों को साफ कर सकते हैं। Spot healing brush tool, healing brush tool and patch tool. ठीक है जी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आज के लिए इतना ही। See you in the next video.